jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand के मॉडल स्कूलों में दूसरे प्रखंड के विद्यार्थी भी ले सकेंगे शिक्षा। Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार ने सियासी उथल पुथल के बीच कल हुए कैबिनेट बैठक में कई बड़े फैसले लिए हैं, जिसमें से एक मॉडल स्कूल में दूसरे प्रखंड के बच्चों के पढ़ाई के संबंध में था। दरअसल राज्य में संचालित नवासी मॉडल विद्यालयों में छात्रों की सीट खाली रह गई है। इसे देखते हुए सीटों पर नामांकन के लिए प्रतीक्षा सूची तैयार करने के प्रस्ताव पर मंजूरी दी गई। प्रतीक्षा सूची से नामांकन करने व विद्यालय प्रबंधन समिति और जिला स्तर पर गठित समिति द्वारा योग्य छात्रों का नामांकन के लिए अनुशंसा करने पर भी सहमति प्रदान की। बता दें कि वर्तमान में संबंधित प्रखंड के ही बच्चों की विद्यालय में एडमिशन की अनुमति थी। इससे लगभग 50 प्रतिशत सीटें खाली रह जा रही थी। अब स्कूलों के निकटतम प्रखंड के बच्चे भी नामांकन ले सकेंगे। राज्यपाल रमेश बैस दिल्ली, अमित शाह से कर सकते हैं मुलाकात। Jharkhand में कुछ ही घंटों बाद बड़ा सियासी अपडेट आ सकता है। मिली जानकारी के अनुसार ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में फंसे सीएम हेमंत सोरेन को लेकर Jharkhand गवर्नर रमेश बैस जल्द ही अधिसूचना जारी कर सकते हैं। दरअसल Jharkhand गवर्नर रमेश बैस आज ही दिल्ली रवाना हुए हैं। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि वह दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात कर सकते हैं। सूत्रों के अनुसार दिल्ली से Ranchi लौटते ही राज्यपाल रमेश बैस हेमंत सोरेन पर चल रहे ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले को लेकर अधिसूचना जारी कर सकते हैं। वहीं इससे पहले Jharkhand के सियासत से खबर आ रही है कि सीएम हेमंत सोरेन अधिसूचना से पहले विधानसभा की अध्यक्षता से इस्तीफा दे सकते हैं। dumka के बाद बोकारो में भी सामने आया एक तरफा प्यार में छेड़छाड़। Jharkhand के dumka जिले के बाद अब बोकारो में एक तरफा प्यार का मामला सामने आया है। पीड़ित छात्रा ने एक मुस्लिम युवक पर छेड़छाड़ करने का आरोप लगाया है। इस मामले में पीड़िता ने बात नहीं करने पर फोटो वीडियो वायरल करने और जेल जाने पर पूरे परिवार वालों को जान से मारने की धमकी देने का आरोप लगाते हुए मुस्लिम युवक पर महिला थाना में मामला दर्ज कराया है। अब इस प्रकरण के बाद पीड़िता परिवार डरा सहमा हुआ है। शिकायत मिलने पर महिला थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी युवक के घर में दबिश दी, लेकिन आरोपी युवक घर से फरार हो चुका है। पीड़िता और आरोपी एक ही मोहल्ले में रहते हैं। पिछले एक वर्ष से आरोपी युवक पीड़िता छात्रा को पढ़ाई कर जाने के दौरान सड़क पर रोककर छेड़खानी करने का काम कर रहा था।
सरायकेला खरसावां में मुठभेड़ के दौरान दो माओवादियों की मौत। Jharkhand के सरायकेला खरसावां जिले से बड़ी खबर आ रही है, जहां शुक्रवार को सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में दो माओवादियों की मौत हो गई। सरायकेला खरसावां पुलिस ने जानकारी देते हुए बताया है कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के कोबरा, Jharkhand जगुआर और राज्य पुलिस के एक संयुक्त अभियान के दौरान ये माओवादी मारे गए। कोल्हान संभाग के उप महानिरीक्षक अजय लिंडा के अनुसार कुचाई थाना क्षेत्र के बरूदा जंगल में एक अभियान के दौरान सीपीआई के दो सदस्य मारे गए। उन्होंने बताया कि सुरक्षा बलों ने शवों को बरामद कर लिया है और उनके पास से हथियार तथा गोला बारूद भी मिला है। जेएसएससी में 455 पदों पर भर्ती के लिए 11 से करे आवेदन। सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे दसवीं पास युवा अभ्यर्थी के लिए नौकरी करने का सुनहरा मौका है। दरअसल Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में 455 पदों पर भर्ती निकाली है। इस भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया 11 सितंबर से शुरू होगी। आवेदन करने की लास्ट डेट 10 अक्टूबर 2022 है। आवेदन शुल्क का भुगतान 12 अक्टूबर 2022 तक किया जा सकेगा। बता दें कि इन पदों पर भर्ती Jharkhand मैट्रिक स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के जरिए होगी। इच्छुक और योग्य दसवीं पास उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट jssc.nic.in पर विजिट कर आवेदन कर सकते हैं। जमशेदपुर में तेंदुए मौत मामले में टाटा जू की लापरवाही। Jharkhand के जमशेदपुर जिले में स्थित टाटा स्टील जूलॉजिकल पार्क में बाढ़ से डूबने के कारण नर तेंदुए की मौत मामले में जू प्रबंधन की घोर लापरवाही सामने आई है। वन पदाधिकारियों की गठित जांच कमेटी ने जू में बाढ़ को लेकर जानवरों की सुरक्षा पर सवाल उठाते हुए कई खामियां को बताया है, जिस पर वन विभाग गंभीर है और सुधार नहीं होने पर कार्रवाई करने का संकेत दिया है। जांच रिपोर्ट आने के बाद पूर्वी सिंहभूम के वन पदाधिकारी ममता प्रियदर्शनी ने कहा है कि जू प्रबंधन को जानकारी थी कि नर तेंदुआ लंगड़ा रहा था, इसके बावजूद उसे सुरक्षित बाढ़ से पहले निकालने का कोई इंतजाम नहीं किया गया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से कुणाल षडंगी ने दिल्ली में की मुलाकात। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता सह पूर्व विधायक कुणाल षडंगी ने नई दिल्ली में महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से शिष्टाचार मुलाकात की। इस अवसर पर कुणाल ने राष्ट्रपति महोदया से अनुरोध किया है कि भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा को राष्ट्रीय अवकाश दिवस के रूप में अधिसूचित किया जाए। करोड़ों भारतीयों की आस्था का पर्व रथ यात्रा सिर्फ उड़ीसा ही नहीं बल्कि पूरे देश में और विदेशों में रहने वाले भारतीयों के द्वारा भी मनाया जाता है। साथ ही साथ Jharkhand में महिलाओं के साथ लगातार हो रहे अत्याचार और हिंसा की घटनाओं पर संज्ञान लेकर कठोर कार्रवाई करवाने का राष्ट्रपति महोदय से आग्रह किया है।
Jharkhand में इकतालीस प्रतिशत वोटर आईडी में आधार जुड़ा। निर्वाचन आयोग के निर्देश पर Jharkhand के सभी मतदाताओं के आधार संख्या मतदाता सूची में जोड़ने का कार्य एक अगस्त से चल रहा है। अब तक राज्य में इकतालीस पॉइंट पाँच ज़ीरो प्रतिशत मतदाताओं के नाम आधार से जुड़ चुके हैं। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने सर्वप्रथम अपना आधार संख्या मतदाता सूची में जुड़वा कर इस अभियान का शुभारंभ किया था। बता दें, Jharkhand के लगभग एक करोड़ सत्तर हज़ार मतदाताओं के आधार संख्या मतदाता सूची में जोड़ी गई है। राज्य में मतदाता सूची में कुल दो करोड़ बयालीस लाख अड़सठ हज़ार छः सौ संतानवे मतदाता निबंधित हैं। Jharkhand में ड्रामा, कौन बिकाऊ कौन टिकाऊ, सरकार परेशान। Jharkhand में गजब का ड्रामा चल रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे कोई मंडी सजने वाली है जिसमें विधायकों की खरीद बिक्री होगी। मंडी कौन सजाएगा पता नहीं, लेकिन विधायक हैं कि बिक्री से बचने के लिए मारे मारे फिर रहे हैं। पिछले एक सप्ताह से चल रहे सैर सपाटे और पिकनिक से जहां कुछ विधायक खुश हैं, वहीं बहुत ऐसे भी हैं जिनमें गुस्सा है। वे बेशक खुलकर कुछ नहीं बोल रहे, लेकिन जिस तरह से घटना चक्र चल रहा है उससे यह आशंका हमेशा बनी हुई है कि उनका गुस्सा कभी भी अपने ही नेतृत्व पर फूट सकता है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से लेकर कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं तक को इसका भलीभांति अंदाजा है। पूरा राज्य टकटकी लगाए इस नाटक के पटाक्षेप होने की प्रतीक्षा कर रहा है और सबके मन में एक ही सवाल है कि आखिर होगा क्या। लोहरदगा में डोभा में डूबने से बच्चे की मौत। लोहरदगा जिले के कैरो थाना क्षेत्र के सढ़ाबे गांव स्थित डोभा में डूबने से अमित उरांव ग्यारह वर्षीय नामक बालक की मौत हो गई, जिससे गांव में शोक का माहौल बना है। बताया जाता है कि पहली सितंबर को अमित उरांव विद्यालय से घर लौटने के बाद अपने दोस्तों के साथ नहाने की बात कहकर घर से निकला, जिसके बाद वह काफ़ी देर तक घर नहीं लौटा, जिसके बाद उसके स्वजन अमित की खोजबीन करने लगे, परंतु कहीं भी कुछ अता पता नहीं चला। इस बीच गांव के डोभा में एक बच्चे का शव होने की जानकारी मिली, जिसकी सूचना शुक्रवार सुबह कैरो थाना पुलिस को भी दी गई थी। पलामू में महादलितों पर हमले मामला में दीपक प्रकाश मुरुमातू। Jharkhand के पलामू जिले के मुरुमातू में महादलितों के घरों को ध्वस्त कर उन्हें भगा देने के मामले में तूल पकड़ लिया है। इस मुद्दे को लेकर Jharkhand प्रदेश भाजपा राज्य की हेमंत सोरेन सरकार को घेरने में लग गई है। शुक्रवार को Jharkhand प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दीपक प्रकाश के नेतृत्व में एक टीम पलामू जिले के पांडु थाना क्षेत्र के मुरुमातू पहुंच रही है। बता दें, इस टीम में राज्यसभा सदस्य आदित्य साहू भी शामिल हैं। भाजपा नेता पीड़िता से मुलाकात करेंगे।
लोहरदगा के जंगल पहाड़ में पुलिस की ड्रोन कैमरे से निगरानी। लोहरदगा पुलिस के लिए सिर्फ एक नक्सली दर्द बना हुआ है। बता दें, भाकपा माओवादी का हार्डकोर नक्सली रीजनल कमांडर और 15 लाख का इनामी रविंद्र गांझू की गिरफ्तारी पुलिस के लिए चुनौती बनी हुई है। कई बार ऐसा हुआ है कि पुलिस अभियान के दौरान रविंद्र गांझू कुछ मीटर की दूर से पुलिस के चंगुल में आने से बच निकलने में कामयाब रहा है। लोहरदगा जिले के विकास के लिए सबसे बड़ा नासुर साबित हो रहा रविंद्र गांझू का दस्ता सुरक्षा बलों के आसान निशाने पर हैं, बावजूद वह हर बार बच निकलने में कामयाब होता रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.